हेलो डियर स्टूडेंट, आपके चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे शिक्षा मनोविज्ञान में दूसरा topic अभिप्रेरणा, जिसमें आज हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के बारे में सामान्य जानकारी। उसके बाद हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा से संबंधित परिभाषाएं, कुल नौ परिभाषाएं हैं, उसको हम शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे आज के आज। फिर हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के प्रकार, कितने प्रकार की अभिप्रेरणा होती है, आंतरिक होती है और एक बाह्य होती है, जिसमें आंतरिक कौन सी होती है और बाह्य कौन सी होती है। फिर हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के मुख्य कितने प्रेरक होते हैं, जन्मजात, बाह्य, स्वाभाविक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक। फिर हम पढ़ेंगे मनोवैज्ञानिकों के अनुसार अभिप्रेरकों के प्रकार कौन से हैं, मेस्लो के अनुसार, थॉमसन के अनुसार, गेरिट के अनुसार, इनको भी हम शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के तत्व या स्रोत या प्रक्रिया। फिर हम पढ़ेंगे आवश्यकता, चालक, उद्दीपन और प्रेरक। फिर हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के सिद्धांत, जो टोटल चौदह सिद्धांत हैं, उसको हम याद करेंगे। जैसे ये मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत हो गया, उसके बाद हो गया अपने आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत, ये मेस्लो ने दिया था जो। उसके बाद हम पढ़ेंगे अभिप्रेरणा का ज्ञानात्मक सिद्धांत, फिर मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, फिर आता है अपने उपलब्धि अभिप्रेरणा सिद्धांत मैक्लेलैंड का, फिर आता है अभिप्रेरणा का चालक सिद्धांत, फिर अंतर्नोद सिद्धांत, फिर क्षेत्रीय सिद्धांत, फिर प्रोत्साहन सिद्धांत, फिर संतुलन सिद्धांत या संतुलन स्थैर्य सिद्धांत, फिर सक्रियता सिद्धांत, स्वास्थ्य सिद्धांत और आवश्यकता सिद्धांत। तो आज हम इसको पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के बारे में। हमारा पहला topic है अभिप्रेरणा। दूसरा, अभिप्रेरणा क्या होती है कि अभिप्रेरणा वह कारक होता है जो मानव शरीर को गति प्रदान करता है। अभिप्रेरणा क्या करती है? मानव शरीर को गति प्रदान करती है। हम अगर कोई कार्य करते हैं तो उसको करने के लिए मोटिवेट कौन करती है? हमें अभिप्रेरणा करती है। मानव व्यवहार को निर्देशित, नियंत्रित, रूपांतरित करने में जिन कारकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है उनमें अभिप्रेरणा क्या होती है? महत्वपूर्ण होती है। मानव व्यवहार को निर्देशित, नियंत्रित, रूपांतरित करने में जिन कारकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है उनमें अभिप्रेरणा महत्वपूर्ण होती है। अभिप्रेरणा जो है वो मानव व्यवहार को प्रारंभ करती है, नियंत्रित करती हैं और लक्ष्य प्राप्त होने तक व्यवहार करने के लिए बाध्य करती हैं। अभिप्रेरणा मानव व्यवहार को प्रारंभ करती हैं। हम किसी चीज़ को करने की सोच लेते हैं तो हमें वहाँ से मोटिवेशन मिलता है कि हाँ, हम ये कर सकते हैं। तो अभिप्रेरणा क्या करती है? मानव व्यवहार को प्रारंभ करती है, नियंत्रित करती हैं तथा लक्ष्य प्राप्त होने तक व्यवहार करने के लिए बाध्य करती हैं। अभिप्रेरणा जो है वह मानसिक तत्परता की स्थिति है जो व्यक्ति को लक्ष्य प्राप्ति के लिए क्रियाशील बनाती है।
अभिप्रेरणा क्या है? अपनी मानसिक तत्परता की वह स्थिति है जो व्यक्ति को लक्ष्य प्राप्ति के लिए क्रियाशील बनाती है। हम सोच लेते हैं कि हमारी जॉब लगनी है तो इसलिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी, तो हमें लक्ष्य प्राप्ति के लिए क्रियाशील कौन बना रही है? अभिप्रेरणा बना रही है, क्योंकि हम सोचते हैं कि जॉब लग जाएगी तो हमारी लाइफ सेट हो जाएगी, जॉब के बाद हमारी लाइफ अच्छे से चलेगी। तो हमें मोटिवेशन कहाँ से मिल रही है? अभिप्रेरणा हमें मोटिवेशन प्रदान कर रही है। हम जॉब को देखकर मोटिवेट हो रहे हैं कि पढ़ने के बाद हमारी जॉब लग जाएगी, इसलिए अभिप्रेरणा क्या है? मानसिक तत्परता की स्थिति है जो क्या करेगी? व्यक्ति को लक्ष्य प्राप्ति के लिए क्रियाशील बनाती है। फिर आता है अभिप्रेरणा की प्रकृति कैसी होती है? अभिप्रेरणा की प्रकृति मनोव्यवहारिक होती है। अभिप्रेरणा की प्रकृति कैसी होती है? मनोव्यवहारिक होती है। अब आता है अपने अभिप्रेरणा अंग्रेजी के मोटिवेशन शब्द का Hindi रूपांतरण है। अभिप्रेरणा जो है वो अंग्रेजी के मोटिवेशन शब्द का Hindi रूपांतरण है, जो लैटिन भाषा के दो शब्दों, लैटिन भाषा के दो शब्दों मोटम या मोवियर से मिलकर बना है। मोटम या मोवियर से मिलकर बना है, जिसका अर्थ क्या होता है? टू मूव अर्थात गति प्रदान करना। जिसका अर्थ क्या होता है? टू मूव अर्थात गति प्रदान करना। शिक्षण में अभिप्रेरणा का महत्व यह है कि प्रत्येक बालक में एक क्षमता होती है जिसका उपयोग अभिप्रेरणा द्वारा किया जा सकता है। शिक्षण में अभिप्रेरणा का क्या महत्व है कि प्रत्येक बालक में एक क्षमता होती है जिसका उपयोग किसके द्वारा किया जा सकता है? अभिप्रेरणा द्वारा किया जा सकता है। आपके ये क्वेश्चन आ जाता है कि शिक्षण में अभिप्रेरणा का महत्व क्या है, तो प्रत्येक बालक में एक क्षमता होती है जिसका उपयोग अभिप्रेरणा द्वारा किया जा सकता है। अब आप मुझे बताइए कि प्रशंसा और पुरस्कार जो हैं वो किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? प्रशंसा और पुरस्कार किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? नकारात्मक है, सकारात्मक है, या फिर दोनों हैं, या फिर कोई नहीं है? तो प्रशंसा और पुरस्कार जो हैं ये नकारात्मक प्रकार की अभिप्रेरणा है। याद रखिएगा, लालच देते हैं हम किसी को तो प्रशंसा और पुरस्कार किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? नकारात्मक प्रकार की अभिप्रेरणा है। अब हम देखते हैं अभिप्रेरणा से संबंधित परिभाषाएं कौन-कौन सी हैं। पहले आते हैं गुड अर्थात गुड एनफ के अनुसार। गुड क्या कहते हैं अभिप्रेरणा के बारे में कि अभिप्रेरणा जो है किसी क्रिया को प्रारंभ करने तथा जारी रखने और नियंत्रित करने की प्रक्रिया है। गुड के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? अभिप्रेरणा किसी क्रिया को प्रारंभ करने जारी रखने तथा नियंत्रित करने की प्रक्रिया है। तो आप गुड की परिभाषा को कैसे याद रखोगे कि गुड के अनुसार अभिप्रेरणा जारी रखना। गुड के अनुसार क्या? अभिप्रेरणा जारी रखना। इसमें आपको समझ आ जाएगा कि अभिप्रेरणा किसी क्रिया को प्रारंभ करने तथा जारी रखने और नियंत्रित करने की प्रक्रिया है। तो गुड के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? जारी रखना। फिर आते हैं अपने मैकडूगल महोदय। उन्होंने क्या कहा है अभिप्रेरणा के बारे में कि वे शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दशाएं जो किसी कार्य के लिए प्रोत्साहित करती हैं। वे शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दशाएं जो किसी कार्य के लिए प्रोत्साहित करती हैं क्या कहलाती? अभिप्रेरणा कहलाती हैं। तो मैकडूगल की परिभाषा आप कैसे याद रखोगे कि मैकडूगल के अनुसार अभिप्रेरणा प्रोत्साहित करना। गुड के अनुसार क्या थी अभिप्रेरणा? गुड के अनुसार अभिप्रेरणा जारी रखना, जबकि मैकडूगल के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? प्रोत्साहित करना। मैकडूगल के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? प्रोत्साहित करना। फिर आते हैं अपने जॉनसन। जॉनसन के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है कि अभिप्रेरणा व्यक्ति के सामान्य क्रियाकलापों का प्रभाव है। अभिप्रेरणा व्यक्ति के सामान्य क्रियाकलापों का प्रभाव है जो मानव व्यवहार को इंगित और निर्देशित करती हैं। मानव व्यवहार को क्या करती हैं? इंगित और निर्देशित करती हैं। तो जॉनसन के अनुसार अब अभिप्रेरणा क्या है? निर्देशित करना। जॉनसन के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? निर्देशित करना। अर्थात अभिप्रेरणा व्यक्ति के सामान्य क्रियाकलापों का प्रभाव है जो मानव व्यवहार को इंगित और निर्देशित करती हैं। किसने कहा है ये अभिप्रेरणा के बारे में? जॉनसन ने कहा है। फिर आते हैं अपने स्किनर महोदय। स्किनर ने क्या कहा है कि अभिप्रेरणा जो है वो सीखने का राजमार्ग है। अभिप्रेरणा क्या है? सीखने का राजमार्ग है। किसने कहा है? स्किनर ने। तो स्किनर के अनुसार अभिप्रेरणा को कैसे याद रखोगे आप कि स्किनर ने अभिप्रेरणा के राजमार्ग पर गाड़ी चलाई। स्किनर ने अभिप्रेरणा के राजमार्ग पर क्या चलाई? गाड़ी चलाई। अर्थात अभिप्रेरणा सीखने का राजमार्ग है। किसने कहा है? स्किनर ने कहा है। फिर आते हैं अपने थॉमसन महोदय। थॉमसन ने कहा है कि अभिप्रेरणा जो है वो छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की कला है। थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा जो है वो छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की कला है। इसको कैसे याद रखोगे आप कि थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा रुचि उत्पन्न करना। थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा रुचि उत्पन्न करना। फिर आते हैं अपने अगले पे कि अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय, अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है? तो अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय मनोवैज्ञानिक लिकर्ट ने कहा है। अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय मनोवैज्ञानिक लिकर्ट ने कहा है। फिर आता है अभिप्रेरणा को अधिगम का स्वर्ण पथ। अभिप्रेरणा को अधिगम का स्वर्ण पथ या आधार किसने कहा है? तो अभिप्रेरणा को अधिगम का स्वर्ण पथ या आधार सोरेनसन ने कहा है। याद रखें आप, अभिप्रेरणा को अधिगम का स्वर्ण पथ किसने कहा है? सोरेनसन ने कहा है। जबकि अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय किसने कहा है? लिकर्ट ने कहा है। फिर आता है क्रेंच के अनुसार। क्रेंच के अनुसार क्या है अभिप्रेरणा? कि अभिप्रेरणा हमारे क्यों का उत्तर देती है। अभिप्रेरणा हमारे क्यों का उत्तर देती है। किसके अनुसार? क्रेंच के अनुसार। तो इसको कैसे याद रखोगे कि क्रेंच के अनुसार अभिप्रेरणा क्यों, क्रेंच के अनुसार अभिप्रेरणा क्यों। फिर आते हैं अपने अंतिम परिभाषा पर, एटकिंस के अनुसार। एटकिंस के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है कि किसी कार्य को सीखने या शुरू करने की योग्यता का अर्जन ही अभिप्रेरणा है। किसी कार्य को सीखने या शुरू करने की योग्यता का अर्जन ही अभिप्रेरणा है। तो इसको याद रखने की क्या है ट्रिक कि एटकिंस के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? अर्जन करना। एटकिंस के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? अर्जन करना। एक बार फिर रिकॉल कर लेते हैं अपन कि गुड के अनुसार अभिप्रेरणा क्या थी? जारी रखना। गुड के अनुसार अभिप्रेरणा जारी रखना। और मैकडूगल के अनुसार अभिप्रेरणा प्रोत्साहित करना। मैकडूगल के अनुसार अभिप्रेरणा प्रोत्साहित करना। जॉनसन के अनुसार अभिप्रेरणा निर्देशित करना। जॉनसन के अनुसार अभिप्रेरणा निर्देशित करना। स्किनर ने अभिप्रेरणा के राजमार्ग पर क्या चलाई थी? गाड़ी चलाई थी। स्किनर ने अभिप्रेरणा के राजमार्ग पर गाड़ी चलाई। थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा रुचि उत्पन्न करना। थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा रुचि उत्पन्न करना। अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय किसने कहा? मनोवैज्ञानिक लिकर्ट ने कहा। अभिप्रेरणा को अधिगम का स्वर्णपथ या आधार किसने कहा? सोरेनसन ने कहा। क्रेंच के अनुसार अभिप्रेरणा क्यों? एटकिंस के अनुसार किसी कार्य को सीखने या शुरू करने की योग्यता का अर्जन ही अभिप्रेरणा है। फिर आते हैं अपने अभिप्रेरणा के प्रकार पर कि अभिप्रेरणा कितने प्रकार की होती है। अभिप्रेरणा दो प्रकार की होती है। अभिप्रेरणा दो प्रकार की होती है। पहली है आंतरिक या फिर सकारात्मक या प्राकृतिक या धनात्मक। अभिप्रेरणा दो प्रकार की होती है, जिसमें पहली है आंतरिक अभिप्रेरणा, जिसे हम सकारात्मक, प्राकृतिक या धनात्मक अभिप्रेरणा भी कह सकते हैं। इसमें क्या आता है कि व्यक्ति अपने आंतरिक इच्छा से बिना किसी कारक के किसी कार्य को करता है तो यह अभिप्रेरणा आंतरिक अभिप्रेरणा कहलाती है। व्यक्ति अपनी आंतरिक इच्छा से बिना किसी कारक के किसी कार्य को करता है तो यह अभिप्रेरणा क्या कहलाती है? आंतरिक अभिप्रेरणा कहलाती है। जैसे अपने को पता है कि अपनी परीक्षा नज़दीक है और हम अगर मेहनत करें तो हम जॉब लग सकते हैं, हमारी स्थिति सुधर सकती है। तो ये किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? आंतरिक अभिप्रेरणा, क्योंकि ये अपने हम खुद प्रेरित होकर कार्य कर रहे हैं, तो ये क्या कहलाएगी? आंतरिक अभिप्रेरणा।
अब आता है इसमें आंतरिक अभिप्रेरणा के उदाहरण कौन कौन से हैं? काम, प्रेम, भूख, प्यास, आराम या नींद और क्रोध, ये हैं आंतरिक अभिप्रेरणा के उदाहरण। काम, प्रेम, भूख, प्यास, आराम या नींद और क्रोध। फिर आते हैं अपन दूसरी अभिप्रेरणा पे, बाह्य अभिप्रेरणा, जिसे हम नकारात्मक या कृत्रिम या ऋणात्मक अभिप्रेरणा भी कहते हैं। इसमें क्या है कि जब व्यक्ति अपनी आंतरिक इच्छा के विरुद्ध किसी बाह्य कारक के प्रभाव से कार्य करता है तो इस प्रकार की अभिप्रेरणा क्या कहलाएगी? बाह्य अभिप्रेरणा कहलाएगी। जब व्यक्ति अपनी आंतरिक इच्छा के विरुद्ध किसी बाह्य कारक के प्रभाव से कार्य करता है तो इस प्रकार की अभिप्रेरणा क्या कहलाएगी? बाह्य अभिप्रेरणा कहलाएगी। जैसे हम भारत और पाकिस्तान का मैच देख रहे हैं, उसी दरमियान अपने मम्मी या पापा ने हमने अपने को कोई काम करने को दे दिया कि तू पहले बाजार जा और ये काम करके आ, तो अपने को जोर आएगा काम करने में, क्योंकि हम मैच में इंटरेस्ट आ रहा है, ले इसलिए लेकिन मम्मा ने बोल दिया है कि ये काम कर तो अपने को करना ही है। तो जब व्यक्ति अपनी आंतरिक इच्छा के विरुद्ध किसी बाह्य कारक के प्रभाव से कार्य करता है तो इस प्रकार की अभिप्रेरणा क्या कहलाएगी? बाह्य अभिप्रेरणा कहलाएगी। अब है बाह्य अभिप्रेरणा के उदाहरण कौन से हैं? जैसे दंड है, प्रशंसा है, प्रताड़ना है, पुरस्कार है, निंदा, प्रतियोगिता, प्रतिद्वंदिता और चिंता। तो ये कौन से उदाहरण हैं? बाह्य अभिप्रेरणा के उदाहरण हैं। आपके मैंने पूछा था कि प्रशंसा और पुरस्कार किस प्रकार की अभिप्रेरणा है, तो प्रशंसा और पुरस्कार नकारात्मक प्रकार की अभिप्रेरणा है। अब आता है अपने कि बाह्य अभिप्रेरणा में जो है अधिगम अस्थायी तथा निम्न कोटि का होता है। बाह्य अभिप्रेरणा में अधिगम अस्थायी तथा निम्न कोटि का होता है, जबकि आंतरिक अभिप्रेरणा में अधिगम कैसा होता है? स्थायी तथा उच्च कोटि का होता है। शिक्षण में शिक्षक को आंतरिक अभिप्रेरणा का प्रयोग करना चाहिए। शिक्षण में शिक्षक को आंतरिक अभिप्रेरणा का प्रयोग करना चाहिए, लेकिन इसकी कमी या अभावजनक स्थिति होने पर बाह्य अभिप्रेरणा का प्रयोग भी करना चाहिए। शिक्षण में शिक्षक को आंतरिक अभिप्रेरणा का प्रयोग करना चाहिए, लेकिन इसकी कमी अर्थात कोई स्टूडेंट अगर पढ़ नहीं रहा है, मस्ती कर रहा है, तो उसे थोड़ा समझाने के लिए बाह्य अभिप्रेरणा का प्रयोग अर्थात दंड का प्रयोग भी किया जा सकता है। अब आते हैं अपने अभिप्रेरणा के कितने प्रेरक होते हैं। तो अभिप्रेरणा के मुख्य छह प्रेरक होते हैं। अभिप्रेरणा के मुख्य छह प्रेरक होते हैं। पहला प्रेरक है अपने जन्मजात या आंतरिक प्रेरक, जो हमें जन्मजात रूप से प्राप्त होते हैं या आंतरिक प्रेरक कौन कौन से हैं? काम, प्रेम, भूख, प्यास, नींद या आराम और क्रोध। ये हैं अपने जन्मजात या आंतरिक प्रेरक, याद रखें आप इन्हें। अब आता है दूसरा कि बाह्य या अर्जित प्रेरक कौन से हैं।
बाह्य या अर्जित प्रेरकों में आएगा दंड, भय, आलोचना, प्रशंसा, पुरस्कार और चिंता। ये आएंगे बाह्य या अर्जित प्रेरक में। फिर आता है तीसरा कि स्वाभाविक प्रेरक। स्वाभाविक प्रेरक कौन से हैं? जिसमें आएगा अनुकरण, आत्मचेतना और सुख प्राप्ति की इच्छा। सुख प्राप्ति की इच्छा सभी को होती है अंदर से, तो ये स्वाभाविक प्रेरक है। तो स्वाभाविक प्रेरकों में कौन से हैं? अनुकरण, आत्मचेतना और सुख प्राप्ति की इच्छा। फिर आता है अपने सामाजिक प्रेरक कौन से हैं? चौथा प्रेरक है सामाजिक प्रेरक, जिसमें आएगा अपने संबंध की आवश्यकता, सुरक्षा की आवश्यकता, सम्मान, पद और प्रतिष्ठा की आवश्यकता। हम समाज में रहते हैं तो हमें किसकी आवश्यकता होगी? संबंध बनाने की आवश्यकता, लोगों से मधुर संबंध, फिर सुरक्षा की आवश्यकता भी होगी, फिर सम्मान और पद, फिर प्रतिष्ठा की आवश्यकता भी होगी। फिर आते हैं अपने मनोवैज्ञानिक प्रेरक में, पांचवा प्रेरक मनोवैज्ञानिक प्रेरक। मनोवैज्ञानिक प्रेरक में क्या क्या आएगा? पहले आएगी आदत, रुचि, मनोवृत्ति और अभिक्षमता। ये कौन से प्रेरक में आते हैं? मनोवैज्ञानिक प्रेरक में आते हैं। फिर अंतिम प्रेरक आता है अभिप्रेरणा का, अहम प्रेरक। अहम प्रेरक में क्या आएगा? उच्च आदर्श, कक्षा में श्रेष्ठता, उच्च आदर्श, कक्षा में श्रेष्ठता और उत्तरदायित्वता। तो ये अभिप्रेरणा के मुख्य प्रेरक कितने हो गए? छह। जन्मजात या आंतरिक, बाह्य या अर्जित, स्वाभाविक प्रेरक, सामाजिक प्रेरक, मनोवैज्ञानिक प्रेरक और अहम प्रेरक। अब हम देखते हैं कि मनोवैज्ञानिकों के अनुसार अभिप्रेरकों के प्रकार कितने हैं। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार अभिप्रेरकों के प्रकार कितने हैं? सबसे पहले आते हैं अपने मेस्लो महोदय। मेस्लो ने अभिप्रेरकों के दो प्रकार बताए हैं। मेस्लो ने अभिप्रेरकों के दो प्रकार बताए हैं, जिसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है? मेस्लो जन्मा वातावरण में। मेस्लो जन्मा वातावरण में, अर्थात पहला है जन्मजात या आनुवांशिक प्रेरक, जैसे भूख और प्यास। पहला क्या है अपने? जन्मजात या आनुवांशिक प्रेरक, जैसे भूख और प्यास। तो जन्मा से हो गया जन्मजात या आनुवांशिक प्रेरक। फिर दूसरा है अर्जित या वातावरणीय प्रेरक, जैसे मान सम्मान और यश। मेस्लो जन्मा वातावरण में, तो वातावरण से दूसरा प्रेरक कौन सा हो गया? अर्जित या वातावरणीय। तो आप बताइए मेस्लो ने दो प्रकार कौन कौन से दिए हैं प्रेरकों के, कि जन्मजात या आनुवांशिक प्रेरक और अर्जित या वातावरणीय प्रेरक। अब आप देखिए कि आंतरिक या जन्मजात तथा प्राथमिक अभिप्रेरकों को उद्दीपक की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जबकि अर्जित या कृत्रिम अभिप्रेरकों को उद्दीपक की आवश्यकता पड़ती है। आंतरिक जन्मजात प्रेरकों को उद्दीपक की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जबकि अर्जित या कृत्रिम अभिप्रेरकों को उद्दीपक की आवश्यकता पड़ती है। याद रखें आप। फिर आता है दूसरा अपने थॉमसन के अनुसार।
थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा कितने, अभिप्रेरक कितने प्रकार के हैं? दो प्रकार के। और इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है? सन स्वाहा, सन स्वाहा। अर्थात पहला है स्वाभाविक प्रेरक, सन से तो हो गया थॉमसन, स्वाहा से हो गया स्वाभाविक प्रेरक या प्राकृतिक प्रेरक जैसे भूख और प्यास। दूसरा है अस्वाभाविक या कृत्रिम प्रेरक जैसे मान और यश। तो थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरकों के दो प्रकार कौन से हो गए? स्वाभाविक या प्राकृतिक, और दूसरा है अस्वाभाविक या कृत्रिम। फिर आता है अपने तीसरा, गेरेट के अनुसार अभिप्रेरकों के कितने प्रकार हैं? तो गेरेट के अनुसार अभिप्रेरकों के तीन प्रकार हैं, जिसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है? गेरेट दे मस्सा, गेरेट दे मस्सा। तो दे से तो हो गया जैविक या दैहिक, अर्थात जन्म से, जैसे भूख, प्यास, नींद। फिर दे सा से हो गया सामाजिक, जैसे आत्मसुरक्षा या प्रदर्शन। फिर मैं से हो गया मनोवैज्ञानिक, जैसे क्रोध या भय। तो गेरेट ने अभिप्रेरकों के कितने प्रकार बताए हैं? तीन। कौन कौन से? जैविक या दैहिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक। अब आप वापस रिकॉल कर लीजिए कि मैस्लो ने प्रेरकों के दो प्रकार बताए हैं, जन्मजात और अर्जित। फिर आएगा अपने थॉमसन के अनुसार, थॉमसन ने अभिप्रेरकों के दो प्रकार बताए हैं, स्वाभाविक और अस्वाभाविक या प्राकृतिक या कृत्रिम। और गेरेट ने अभिप्रेरकों के तीन प्रकार बताए हैं, जैविक या दैहिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक। फिर आता है अपने कि अभिप्रेरणा में आवश्यकता, अंतर्नोद तथा प्रोत्साहन का सूत्र किसने दिया था? अभिप्रेरणा में आवश्यकता, अंतर्नोद तथा प्रोत्साहन का सूत्र किसने दिया? तो हिलगार्ड ने दिया था। यह आप याद रखें कि अभिप्रेरणा में आवश्यकता, अंतर्नोद तथा प्रोत्साहन का सूत्र हिलगार्ड ने दिया था। अब हम देखते हैं कि अभिप्रेरणा के तत्व या स्रोत या प्रक्रिया कैसी होती है। तो इसमें चार तत्व होते हैं अभिप्रेरणा के, जिसमें पहला है आवश्यकता। आवश्यकता में क्या क्या आता है? अपने को किसकी आवश्यकता होती है? भोजन की, जल की और नींद की आवश्यकता होती है। फिर आएगा अपने दूसरा चालक, अंतर्नोद या प्रणोद, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? ड्राइव कहते हैं। तो चालक, अंतर्नोद और प्रणोद किसमें कौन कौन होते हैं? इसमें भूख, प्यास और थकान, ये आएंगे चालक में। आप इसमें कंफ्यूज मत होना, इसमें हमेशा क्वेश्चन आता है कि भूख अभिप्रेरणा के संदर्भ में क्या है, तो अभिप्रेरणा के संदर्भ में भूख क्या होगी? चालक होगी। अभिप्रेरणा के संदर्भ में भोजन क्या है, तो भोजन क्या होगा? आवश्यकता होगी। अभिप्रेरणा के संदर्भ में थकान क्या है, तो ये क्या होगी? चालक होगी। तो आप इसको याद रखना, इसमें से क्वेश्चन इसी प्रकार बनता है कि अभिप्रेरणा के संदर्भ में नींद क्या है, तो ये क्या है? नींद आवश्यकता है एक प्रकार की। और अभिप्रेरणा के संदर्भ में प्यास क्या है, तो प्यास क्या है? चालक है, याद रखना आप। फिर आता है अपने उद्दीपन।
उद्दीपन में क्या आएगा? पनीर मसाला, कोका कोला, अर्थात वे तत्व जो हमें मानसिक संतुष्टि प्रदान करते हैं क्या कहलाएंगे? उद्दीपन कहलाएंगे। हमें को पता है कि हमें पढ़ने से हमें जॉब लग जाएगी, तो उनसे हमको मानसिक संतुष्टि प्राप्त हो रही है, तो वे तत्व क्या कहलाएंगे? उद्दीपन कहलाएंगे। फिर आता है अपने अंतिम तत्व अभि-, अभिप्रेरणा का मोटिव, अर्थात प्रेरक, जिससे हमें लक्ष्य प्राप्ति होती है। तो अभिप्रेरणा का तत्व का सूत्र क्या बना? अभिप्रेरणा इक्वल टू आवश्यकता, चालक प्लस उद्दीपन प्लस प्रेरक, अर्थात motivation equal to need plus drive plus incentive. अब हम देखते हैं कि आवश्यकता क्या होती है कि जब प्राणी में किसी चीज़ की कमी किसी कारण से उत्पन्न हो जाती है तो इसे आवश्यकता की संज्ञा दी जाती है। जब प्राणी में किसी चीज़ की कमी किसी कारण से उत्पन्न हो जाती है तो इसे आवश्यकता की संज्ञा दी जाती है। फिर आता है दूसरा चालक, जिसे हम अंतर्नोद या प्रणोद भी कहते हैं, कि जब व्यक्ति में आवश्यकता के फलस्वरूप उसकी क्रियाशीलता बढ़ जाती है तो वह पहले से अधिक सक्रिय और तनावपूर्ण दिखाई देता है, तो इसे क्या कहेंगे? चालक कहेंगे। ये कह रहा है कि जब व्यक्ति में आवश्यकता के फलस्वरूप, हमें अभी किसकी आवश्यकता है? जॉब की आवश्यकता है, तो हम जॉब जॉब लगने के लिए क्या करेंगे? तैयारी करेंगे, तो हमारी क्रियाशीलता क्या करेगी? बढ़ जाएगी। हम पढ़ेंगे तो हमारी क्रियाशीलता बढ़ जाएगी और हम पहले से अधिक सक्रिय हो जाएंगे और अपन तनावपूर्ण भी रहेंगे, यार कोर्स हो पाएगा या नहीं, नंबर आ पाएगा या नहीं, कि हम पढ़ाई भी कर रहे हैं, हमारा नंबर आएगा या नहीं आएगा। तो हम हमारी क्रियाशीलता बढ़ जाती है और पहले से अधिक हम सक्रिय हो जाते हैं और तनावपूर्ण दिखाई देते हैं। तो इसे किसकी संज्ञा दी जाती है? चालक की संज्ञा दी जाती है। फिर आएगा तीसरा उद्दीपन या प्रोत्साहन। तो प्रोत्साहन वह केंद्र बिंदु होता है जिस पर पहुंचकर चालक की सक्रियता में कमी आती है। उद्दीपन प्रोत्साहन वह केंद्र बिंदु होता है जिस पर पहुंचकर चालक की सक्रियता में कमी आती है। उद्दीपन जो है वे व्यवहार को उत्तेजना प्रदान करते हैं। उद्दीपन जो है वे व्यवहार को क्या करते हैं? उत्तेजना प्रदान करते हैं। फिर आता है अंतिम तत्व अपना प्रेरक। प्रेरक क्या होता है? अभिप्रेरणा का अंतिम, अभिप्रेरणा चक्र का अंतिम सोपान होता है प्रेरक, जिस पर पहुंचकर अभिप्रेरणा चक्र पूर्ण हो जाता है तथा अभिप्रेरणा की समाप्ति हो जाती है। प्रेरक एक व्यापक शब्द है। प्रेरक क्या है? एक व्यापक शब्द है, बहुत बड़ा शब्द है, जिसमें क्या क्या शामिल रहते हैं? आवश्यकता तथा चालक और उद्दीपन तीनों शामिल रहते हैं। ये आज तक हमने पढ़ लिया है प्रेरक तक। कल हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे अभिप्रेरणा के सिद्धांत, जिसमें आएगा अपने मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत, जिसके प्रतिपादक मैकडूगल हैं। उन्होंने मूल प्रवृत्ति से संबंधित कितने प्रकार के संवेग बताए हैं? चौदह संवेग बताए हैं।
फिर दूसरा आएगा अपने आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत, जिसे हम आत्मसिद्धिकरण सिद्धांत, मांग पूर्ति सिद्धांत या मानवता का सिद्धांत भी कहते हैं। इसे मैस्लो ने त्रिभुज द्वारा प्रदर्शित किया था। ये देखिए त्रिभुज, आप ये इसमें पांच प्रकार की आवश्यकताएं बताई है। फिर आएगा अभिप्रेरणा का ज्ञानात्मक सिद्धांत, फिर आएगा मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, फिर आएगा अपने उपलब्धि अभिप्रेरणा सिद्धांत मैकक्लेलैंड का, ये क्वेश्चन आता रहता है। फिर आएगा अभिप्रेरणा का चालक सिद्धांत और उपलब्धि अभिप्रेरणा पर किसने अनुसंधान कार्य किया, एटकिंसन ने। फिर आएगा अंतर्नोद सिद्धांत, फिर आएगा क्षेत्रीय सिद्धांत कर्ट लेविन का, फिर आएगा प्रोत्साहन सिद्धांत, फिर आएगा संतुलन स्थैर्य सिद्धांत, फिर आएगा अभिप्रेरणा सक्रियता सिद्धांत, स्वास्थ्य सिद्धांत और आवश्यकता सिद्धांत। तो ये हम कल वीडियो में पढ़ेंगे, तो आप पढ़ते रहिए आपके चैनल के साथ, आराम से पढ़िए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।